आज की जो कहानी लेके आए और फ्रेंड्स वो सबसे ज़्यादा पावरफुल होने वाली है और आपकी लाइफ को एक पॉज़िवल इंपक्त करके एक आपको एक राइट डिरेक्शन देने वाली है यह कहानी है एक लड़की की जो एक कॉलेज में स्टुडेंट होती है और जैसे ही वो कॉलेज से घर पहुंचती है बहुत ज़्यादा अंदर से डिम्यूटिवेट होने की वज़ा से वो घर में आने से का बाद डारेक्ली अपने कमरे में दौरती है और तक्या पकड़कर रोने लग जाती है अब वो यह सेनारियो देखकर उसके जो डाड होते हैं वो यह सेनारियो देखकर वो डाड उसके कमरे में पहुंचते हैं और उसके माते पर हाथ फेड़ते हुए उसे पूछते हैं कि बेटा आपको क्या हुआ आप रो क्यों रहो तो जो बेटी होती है वो फादर को बनती है कि डैडी मेरे जो कॉलेज हैं उसमें जादा दर बोलते हैं लोग कमेंट्स पास करते हैं मुझे ऐसा लगने लग गया है कि कही ना कहीं मेरी लाइफ बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो चुकी है बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुकी हूं मैं मैं और नहीं जीना चाहती इतनी चोड़ी से लड़की वो इतनी युठ्धाइं में जो गया स्टोव होता है सामने उस पे तिन टी-पेंस रखते हैं उसे बिना बोलें हैं एञ तीनो टीप एनस तीपैंस में एक एक करके पानी डालते हैं तिस व Eb-ot can तालते में जon and उसे बोलिख करने के लिए चोड़़वयं और तीनों को boiling करने के लिए छोड़ देते हैं थोड़ी देर बाद गैस्ट उफबन करते हैं और उसे दिखाते हैं कि देखो बेटा जब यह मैं बाहर निकाला मैंने पहले टीपैन से आलू को आलू को बाहर निकालने से पहले, जब मैं boiling water में दालने वाला था, उससे भी पहले, यह जो आलू था, वो hard था, वो rigid था, बट इस boiling water में जाने के बाद, उसकी जो hardness है, उसकी जो rigidness है, वो dissolve हो गई, वो अब नरम हो चुका है, इसी तरह के से उससे दिखाते हैं कि यह जो egg है, दूसरे tea pan में वो boiling water में जाने से पहले, वो fragile condition में था, यानि तूट सकता था, बट इस boiling water में जाने के बाद, वो hard हो चुका है, अब सक्त हो चुका है, अब उन ही तूटेगा, और जो तीसरे tea pan है, उसमें इसी boiling water को बाहर निकालते हैं, और महसूस करते हैं कि उसमें coffee की सुगंद आ रही ह है, coffee की fragrance आ रही है, ये तीनों चीज़ें दिखाने के बाद, जो उसके daddy होते हैं, वो उसे पताते हैं कि देखो बेटा, हमारी जो जिन्दगी है न, वो भी बिलकुल इनी तीन items की तरह होती है, जिसमें boiling water जो होता है, वो हमारी जिन्दगी है, कहीं ना कहीं, जिन्दगी है हमारी एन तीनों आइटम्स, decide हमें करना है, आपको करना है, decide बिटा, कि आपको क्या बनना है, पोटेटो की तरह बनना है, एक की तरह बनना है, या coffee beans की तरह बनना है, तो ये तीनों चीज़ें दिखाने के बाद, उसे समझाते हैं ये चीज़, अगर बताते हैं कि अगर आप एक आलू की तरह बनोगे, तो होगा क्या, कि life में boiling water जो है, उसे जाने से पहले, आप अंदर से hard हो सकते हो, बट life में जाने के बाद, life में involved होने के बाद, आपकी ज अरीगे से उसे बोलता हैं कि अगर आप एक एक बन कर रहोगे, तो होगा क्या, कि हो सकता है, आप बहुत ज़्यादा नरम हो, हो सकता है, आप तूट सकते हो, अंदर से, इस एक की तरह, बट boiling water में जाने के बाद, हो सकता है, आप hard बन जाओ, हो सकता है, कि आप अपने life पे आप यह अपना taste छोड़दा होगे, so, आपको decide करना है कि आपको इन तीनों में से क्या बनना है, ये चीज़ें उन्होंने उसे बताई, एन उसे एक और चीज़ बताई, कि देखो बेटा, message आपको, यही मैं देना चाहता हूँ बेटा, जो इन्होंने बताया अपने बेटी को, कि life बेटा आज भी difficult है, और life कल भी difficult रहेगी, ये जिन्दगी जो है न, वो नहीं बदलेगी, same boiling water की तरह रहेगी जिन्दगी, but decide आपको करना है, कि आपको क्या बनना है, इन तीनों आइटम्स में से, so, this was the message of the day, friends, कि do not become a potato, even do not become a egg, but do become like coffee bean, जिसमें आप जहां भी ज अपना टेस्ट होड सको, flexible बन पाओ, जहां भी जाओ, आप गुल मिल पाओ, so, आप को अच्छा लगा हो message, तो इस वीडियो को अपने हर social medias पे, friends के साथ, colleagues के साथ, share करें, जिससे लोग भी आगे inspire हो सकें, और वो motivate रह सकें, अपने काम की प्रती, अपनी family के point of view से sustain कर पा subscribe दो कर दीजेगा, जिससे इसी तरीकी के आपको powerful motivational videos, आपको लगातार मिलती रहें, जिससे आप inspire हो सकें, और आप लोगों को भी inspire कर सकें, हमारे mission में, आत्म निर्बर mission में, हमारा साथ दे सकें, and message of the day is friends, के wherever you will go, you will leave your sparkle, so become like a coffee beans, I will see in the next video, till the time, Fuka Numin Motiwella, here is signing off, you go self-made.